Last one month में सबसे जरूरी है कि subjects की balancing करना Subject की balancing का मतलब है अपनी strength जो first top more subject है सबसे कम पढ़ने पे भी अराम से number fetch करवा देता है Number second जो second best है याने opportunity Opportunity का मतलब जिसमें भी comparatively कम पढ़के भी number आ जाते हैं Number three weakness थोड़ा पढ़ना पढ़ता है मेहनत करनी पढ़ती है पर मेहनत कर लेते हो तो number बढ़ जाते हैं नई पढ़ते हो तो कम हो जाते हैं और threat threat मतलब खत्रा कितना भी पढ़ लो तो ओभी number बढ़ते ही नहीं है कभी कभी उल्टा कम हो जाते हैं Generally हम इसको बढ़ाने में लगे रहते हैं और उस चक्कर में ये भी कम हो जाता है, हमें इस पर focus करना है, हमें अपनी strength और opportunities पर खेलना है, इसको strongest बनाना है, weakness वाले subject पे हलका सा time देना है, और threat को बहुत जादा समय अब नहीं देना, सिर्फ जो teachers ने questions करवाई हुएं, उनकी practice कर और PYQs कर लो, बस